Hello commandos, welcome to Biomentors classes online. I am doctor Geetendra Singh. तो चलिए बेटा Biomolecules में आगे बढ़ते हैं। तो कुछ दिन का गैप हुआ और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो भी बैकलॉग था आपने उसे कवर करने की कोशिश की होगी। आपने, आपने को जो शॉर्ट ब्रेक मिला उस ब्रेक में आपने जो है वो पढ़ा होगा। आपने ये ब्रेक टीचर्स के लिए था, ये ब्रेक जो है वो कमांडोज के लिए नहीं था। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने दिनों का सही इस्तेमाल किया होगा और बैकलॉग को भी कवर करने की आपने कोशिश की होगी, ठीक है ना। मेरा यकीन सही है ना, ये तो कंफर्म कर देना एक बार मेरे को। हाँ ठीक सर यूज किया के, नहीं तो पता मालूम, मालूम चला कि दो दिन सर लोगों ने ब्रेक लिया तो आपने चार दिन का ब्रेक मार लिया, ठीक है ना। सोते रहे सोते रहे सोते रहे के, कोई खैर कोई बात नहीं। मतलब अब आप लोग जो है वो, आ, कमांडो ट्रेनिंग के फेज टू में आप आ चुके हैं और फेज टू में आपके लेक्चर की फ्रीक्वेंसी थोड़ी बढ़ जाएगी बेटा, और आपके लेक्चर का ड्यूरेशन भी पंद्रह पंद्रह मिनट के आसपास तकरीबन बढ़-, बढ़ा हुआ आएगा। आपको थोड़ा सा ज्यादा एफर्ट करना पड़ेगा क्योंकि फेज टू में यदि हमने थोड़ा कोर्स को और स्पीड अप नहीं किया तो फिर कोर्स को पूरा करने में दिक्कत होगी। प-, करा तो पूरा देंगे लेकिन क्या होगा है कि फिर कोर्स थोड़ा डिले होता है मिड ऑफ मार्च के, तो उसमें फिर आप लोगों को अनकंफर्टेबल लगता है, स्पेशली उन बच्चों को जो बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है बेटा, है ना। तो मेरा थोड़ा साथ दीजिए। और एक बात ये भी क्लियर कर दूं मैं कि कुछ मैंने आपको पहले भी कहा था कि कुछ चैप्टर ऐसे होंगे बेटा जिनके हमने रिसेंटली वीडियो रिकॉर्ड किए थे कुछ दो चार महीने पा-, पहले, तो उनको हम रीअसाइन करेंगे। लेकिन अभी से मॉलिक्यूलर बेसिस में आपको रीअसाइन किया, अब उसके बाद थोड़े समय के बाद क्या, चूंकि हमारी टीम में कंटेंट वाली टीम और क्रिए-, वीडियो क्रिएट, कंटेंट क्रिएटर टीम में कई लोगों को कोरोना हो गया बॉम्बे के अंदर, जिसके चलते हमें थोड़ा सफर करना पड़ रहा है चीजों को लेकर। तो होगा बस यही कि अभी आपको जो भी वीडियो असाइन करेंगे उसके पहले मैं, मैं खुद असाइन करके उसके, उसको दिखाऊं, मतलब वीडियो के पहले मैं आऊंगा, वीडियो के बाद मैं आऊंगा, आपसे कुछ एमसीक्यू भी डिस्कस करूंगा, कुछ चीजें पूछूंगा भी उसमें आपसे मैं, ठीक है। तो वो लेकिन थोड़ा सा क्या हो रहा है कि अभी हमारे बॉम्बे में आप अभी सम, आप इसको इमेजिन नहीं कर पाएंगे कि बॉम्बे में नंबर ऑफ कोरोना केसेस कितना ज्यादा है, और, अ, मेरे स्टाफ में से कई लोग जो है वो क्वारंटाइन सेंटर में इस समय के, तो बड़ा मतलब, अ, हम लोगों का जो शॉर्ट ब्रेक जो लिया उसमें मेरे को तो काम करना पड़ा क्योंकि टेक्निकल फ्रंट पे इतना काम था वो मेरे तरफ आ गया। कोई और मतलब पूरी टीम में कोई काम जो यदि कोई बीमार होगा तो उसका काम मेरे तरफ आएगा, क्योंकि हमारी टीम में लिमिटेड नंबर के लोग हैं, मेरे को सारा काम आता, सबको सारा काम बाकी लोगों को नहीं आता। ठीक है, खैर छोड़ते हैं वो बात, वो मेरी समस्या है, मैं उससे जू-, जूझ लूंगा, डील करके आगे निकल जाऊंगा। अभी मुद्दा यह है कि आपको आपने दिनों का सही इस्तेमाल करना है बेटा, जो बैकलॉग हो गया उसको वीकेंड में कवर कीजिए और जो रेगुलर लेक्चर है उनको मिस मत कीजिए। चलिए तो अब टॉपिक पे आते हैं हम अपने, है ना, ठीक है। चलिए आप मुझे बताएंगे कि आपको यह बताना है कि कोई भी प्रोटीन मॉलिक्यूल जो फंक्शनल है, कोई भी प्रोटीन मॉलिक्यूल जो क्रियाशील है, काम करता है या जो एंजाइम के समान व्यवहार करता है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर क्या होता है? प्राइमरी स्ट्रक्चर, सेकेंडरी स्ट्रक्चर या टर्सरी स्ट्रक्चर। कौन सा स्ट्रक्चर सबसे अधिक इंपॉर्टेंट होता है एक फंक्शनल प्रोटीन में और एक ऐसे प्रोटीन में जो एंजाइम के रूप में काम कर रहा है? ठीक है, पहला क्वेश्चन मेरा ये हो गया।
दूसरा क्वेश्चन ये हो गया कि आपको बताना है कि दो न्यूक्लियोटाइड, दो न्यूक्लियोटाइड जो डीएनए के डबल स्ट्रैंड में, ध्यान से क्वेश्चन सुनिएगा, गलती मत करना के दो न्यूक्लियोटाइड जो डीएनए के डबल स्ट्रैंड डीएनए में अलग-अलग स्ट्रैंड पर होते हैं, वे किस बॉन्ड के द्वारा आपस में जुड़े होते हैं। दो न्यूक्लियोटाइड जो अलग-अलग डीएनए स्ट्रैंड पर हैं, वे दोनों किस बॉन्ड से आपस में जुड़े होते हैं, यह बताना है आपको। ठीक है, आपको यह बताना है कि एडेनिन की पेयरिंग किस नाइट्रोजन बेस से होती है, साइटोसिन की पेयरिंग किस नाइट्रोजन बेस से होती है, आप ये भी मुझे बतलाएँगे। ठीक है, क्लियर। तो ये तो हमने देखे थे बेटा कि बॉन्ड बनते हैं, तो पिछली बार हमने बॉन्डिंग के बारे में बात किया था कि फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड क्या होता है, पेप्टाइड बॉन्ड क्या होता है, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड क्या होता है। अच्छा बताओ ये कौन सा बॉन्ड होता है, सी ओ सी, ये कौन सा बॉन्ड होता है, के सी ओ एन एच ये कौन सा बॉन्ड होता है, बताइए मुझे क्या। ठीक है, नहीं ये कौन सा बॉन्ड है, ये कौन सा बॉन्ड है, आप मुझे बताएँगे। ठीक है ना बेटा, है ना, क्लियर। चलिए फिर हमने double helical model of DNA की बात की थी। ठीक है, चलिए फिर मैंने आपसे कहा था कि हमेशा एडेनिन पेयरिंग करता है थाइमिन के साथ में और ग्वानिन पेयरिंग करता है साइटोसिन के साथ में। जब भी लिखा करो ऐसे लिखा करो, उससे नंबर ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड याद आता है कि, कि एडेनिन थाइमिन के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड है और ग्वानिन साइटोसिन के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो पाए जाते हैं। क्लियर, ठीक है, देख चुके थे हम। मैंने कहा था कि डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को यदि आप सीधा करोगे तो सीधा करने पर वो एक सीढ़ी के समान बनेगा। तो इस सीढ़ी की जो लेडर है, जो सीढ़ी है इस, इस, इसकी जो लेडर है वो हाइड्रोजन बॉन्ड से बनी होती है और जो सीढ़ी का जो बैकबोन है वो बना होता है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से बना होता है। ठीक है ना, क्लियर। ये हम देख रहे हैं एक double helical model of DNA को देख रहे हैं। किसने दिया था बेटा ये? वाटसन और क्रिक ने दिया। इस मॉडल को वाटसन और क्रिक ने दिया। ठीक है, है ना। फिर देखो आप देख रहे हैं कि ग्वानिन साइटोसिन के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड आपको दिखाई पड़ रहे हैं, एडेनिन थाइमिन के बीच में आपको जो है वो दो हाइड्रोजन बॉन्ड दिखाई पड़ रहे हैं। Number of hydrogen bond important है, एडेनिन थाइमिन के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। NEET 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। क्लियर, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया था, बताइए कि डीएनए का, डीएनए में बताइए डीएनए में एक्सियल राइज, अक्षीय ऊंचाई, एक्सियल राइज कितना होता है डीएनए में? ठीक है, डीएनए में एंगुलर डाइवर्जेंस कितना होता है? ठीक है, डीएनए में एक्सियल राइज कितना होता है, डीएनए में बेटा एंगुलर, एंगुलर डाइवर्जेंस कितना होता है। तो मैंने आपको बताया था कि एक्सियल राइज का मतलब होता है कि डीएनए का जो डीएनए का फेरा होता है, एक पिच होता है, डीएनए का जो एक पिच होता है, जो एक फेरा होता है, उसकी लंबाई 34 एंगस्ट्रॉम होती है या 3.4 नैनोमीटर होती है, होती है, ठीक है ना। तो मैंने क्या कहा कि 34 एंगस्ट्रॉम लंबा डीएनए का एक पिच, एक फेरा होता है और उसके अंदर 10 पेयर ऑफ न्यूक्लियोटाइड होते हैं, 10 जोड़ा न्यूक्लियोटाइड का होता है। तो दो न्यूक्लियोटाइड पेयर के बीच की जो दूरी होती है, दो न्यूक्लियोटाइड पेयर के बीच की जो दूरी होती है, डिस्टेंस होता है, वो क्या होता है, वो एक्सियल राइज कहलाता है, 3.4 एंगस्ट्रॉम होता है। और चूंकि एक फेरा या एक पिच जो होता है वो 360 डिग्री का एक गोले के बराबर है, एक सर्कल के बराबर है, 360 डिग्री का होता है, 360 डिग्री का होता है। देन डिवाइडेड बाय 10 तो कितना आ गया, दो न्यूक्लियोटाइड पेयर के बीच का एंगल कितना आ गया, 36 डिग्री आ गया, जो कि उसका एंगुलर डाइवर्जेंस होता है, याद रखिएगा, ठीक है। फिर डीएनए की दोनों स्ट्रैंड के बीच की दूरी 20 एंगस्ट्रॉम होती है, जो कि डायमीटर ऑफ डीएनए है, ठीक है। देखिए जो भी सूचना है हमारे जीवन से जुड़ी हुई, हमारी सेल को चलाने के लिए, whatever the information are required, these information are present on the DNA. हमारे जीवन का संचालन करने के लिए जो भी सूचनाओं की आवश्यकता होती है वो डीएनए पर लिखी होती है, ठीक है। And this is the computer के, एंड ये कंप्यूटर जो है वो मैसेज को रीड कर रहा है। This is the image from taken from the super computer की वो ऐसे मैसेज को वो रीड कर सकता है, ठीक है ना, क्लियर। चलिए तो अब देखो यहां पे कुछ हिस्सा जो है आपका जो मैं already molecular basis of inheritance में पढ़ा चुका हूं, थोड़ा सा हिस्सा बेटा ओवरलैप करेगा, तो घबराना मत, इसलिए मत घबराना आप कि वो ओवरलैप करेगा। और क्यों ओवरलैप कर रहा हूं मैं उसको, कारण यह है कि बहुत कुछ बच्चा ऐसा भी है जो 11th का पोर्शन ही देख रहा है केवल, जो NEET 2022 को टारगेट किए हुए हैं, तो उन बच्चों को भी थोड़ा बेसिक्स क्लियर हो, इसलिए बेटा यहां पे मैं एक बार 10 मिनट 15 मिनट में उन हिस्सों को डिस्कस करूंगा, ठीक है ना। <clears throat> फिर हाँ, तो 1869 Friedrich Miescher isolated DNA from the nucleus of pus cell and named it nuclein. के न्यूक्लिक एसिड की खोज, यानी पहला खोजा गया न्यूक्लिक एसिड, ध्यान रखिए कि पहला पह, जो है वो पहला खोजा गया न्यूक्लिक एसिड जो है वो डीएनए ही था, फ्रेडरिक मिशर ने डिस्कवर किया था। लेकिन प्रकृति में ड्यू कोर्स ऑफ इवोल्यूशन में पहला बनने वाला न्यूक्लिक एसिड आरएनए था। यानी प्रकृति में जो बायोलॉजिकल इवोल्यूशन हुआ तो पहला जो न्यूक्लिक एसिड बना वो आरएनए था, लेकिन जिसके बारे में पहले जानकारी मिली वो डीएनए था, ठीक है। और इसको न्यूक्लिन का, चूंकि न्यूक्लियस से मिला न्यूक्लिन का, अल्टमान ने इसको न्यूक्लिक एसिड नाम दिया। जेकेरियस ने जो है इसके लिए डीएनए नाम प्रपोज किया, उन्होंने डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड का, ठीक है। कौशल नाम के साइंटिस्ट, इंपॉर्टेंट है बेटा, कौशल नाम के साइंटिस्ट ने डीएनए में प्यूरिन्स और पायरिमिडिन को डिस्कवर किया और इसके लिए इनको 1910 में नोबेल प्राइज मिला। और ये बड़ी महत्वपूर्ण डिस्कवरी थी क्योंकि डीएनए की जो लैंग्वेज होती है, जो भाषा होती है, वो नाइट्रोजन बेस से ही लिखी होती है, क्योंकि डीएनए में, सभी डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शुगर एक जब एक समान होता है, सभी डीएनए में फॉस्फेट एक समान होता है, तो डीएनए टू डीएनए जो डिफरेंस होता है वो किसका होता है, वो नाइट्रोजन बेस का होता है, ठीक है ना। वही लैंग्वेज है डीएनए की, वैसे ही कोड को एक्सप्रेस करता है। तो इन्होंने बताया कि एक बड़ी महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण खोज थी। Hammerstein first time showed that DNA content pentose sugar. Hammerstein ने पहली बार बताया कि डीएनए में जो शुगर होती है वो नॉर्मल शुगर से अलग होती है। नॉर्मल शुगर आपकी हेक्सोज है, 6 कार्बन शुगर है, पर डीएनए के अंदर जो शुगर होती है वो 5 कार्बन शुगर होती है। This was the discovery of the कि भाई डीएनए के अंदर पेंटोज शुगर होता है। के देन लेविन नाम के साइंटिस्ट ने बताया कि डीएनए में जो पेंटोज शुगर होता है वो टू डीऑक्सीराइबोज होता है, मतलब it is different from the ribose sugar, it is the two deoxyribose sugar, यानी कार्बन के कार्बन नंबर टू पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप एक ऑक्सीजन कम होता है, इसलिए टू डीऑक्सीराइबोज कहते हैं। टू का मतलब सेकंड कार्बन पर एक ऑक्सीजन कम है, डीऑक्सी मतलब ऑक्सीजन कम है, इसलिए वो ऐसा राइबोज शुगर, ऐसा राइबोज शुगर जिसमें सेकंड कार्बन पर एक ऑक्सीजन कम है उसे डीऑक्सीराइबोज शुगर कहते हैं, ठीक है। फिर फ्यूलजन और रोसेनबेक, ये पहले भी पढ़ चुके हैं हम, cell the unit of life में हमने देखा हुआ है। फ्यूलजन और रोसेनबेक ने जो है वो स्पेसिफिक स्टेनिंग टेक्निक को खोजा बेटा, विशेष प्रकार की स्टेनिंग टेक्निक को खोजा, कुछ ऐसे केमिकल खोज लिए जो डीएनए की प्रेजेंस को बतलाते हैं और वो केमिकल हैं बेसिक फ्यूजन स्टेनेट के। तो जो रिएक्शन करते हैं ये बेसिकली क्या करते हैं, जो जो जो, जो उसकी पेंटोज शुगर में जो एल्डिहाइड ग्रुप होता है उससे वो रिएक्ट करते हैं, ये पेंटोज शुगर के एल्डिहाइड ग्रुप से रिएक्ट करते हैं और उससे ये जो है वो डीएनए की प्रेजेंस को बतलाते हैं, तो इसे हम फ्यूजन टेस्ट कहते हैं इसको। ये हमेशा डीएनए के लिए पॉजिटिव आता है। ओके, नाइनटीन फोर्टी नाइन में चारगाफ ने बताया कि डीएनए के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं वो चार तरह के होते हैं, मतलब उनमें जो नाइट्रोजन बेस होते हैं वो डिफरेंट टाइप के होते हैं, कुछ में एडेनिन होता है, कुछ में थाइमिन होता है, कुछ में ग्वानिन होता है, कुछ में साइटोसिन होता है। के और इन्होंने एक बड़ी चारगाफ ने, चारगाफ ने यदि, यदि चारगाफ, मेरी बात सुनिएगा के यदि चारगाफ बेटा नहीं बतलाते ना ये बात, तो double helical model of DNA को बनाने में बड़ी दिक्कत होती है। चारगाफ की discovery is one of the basic fundamental behind the double helical model of DNA, क्योंकि double helical model of model of DNA में जो है यदि हम रूल ऑफ बेस पेयरिंग को हटा दें, यानी बेस पेयरिंग के रूल को हटा दें हम वहां पे कि एडेनिन थाइमिन से पेयर करता है, ग्वानिन साइटोसिन से पेयर करता है, इसको हम हटा दें तो डबल हेलिकल मॉडल फिर बनाना मुश्किल है, ठीक है। तो वॉटसन और क्रिक को क्या हेल्प मिली, उनको हेल्प मिली चारगाफ से भी उनको हेल्प मिली। तो चारगाफ ने जो है वो बताया कि डीएनए कोई भी डबल स्ट्रैंड डीएनए में हमेशा amount of adenine is equal to the amount of thymine and always the amount of guanine is equal to the amount of cytosine. के हमेशा एडेनिन का अमाउंट थाइमिन के बराबर होगा, ग्वानिन का अमाउंट जो है वो साइटोसिन के बराबर होगा किसी भी दिए गए डबल स्ट्रैंड डीएनए में। यदि मान लीजिए आपको एडेनिन का अमाउंट मालूम है तो आप सबका अमाउंट निकाल सकते हैं। देखते हैं आगे क्वेश्चन, ठीक है। यदि एक भी नाइट्रोजन, एक भी नाइट्रोजन बेस का, एक भी न्यूक्लियोटाइड का यदि आपको अमाउंट मालूम है तो आप उस डबल स्ट्रैंड डीएनए में बाकी का अमाउंट भी आप निकाल सकते हैं। कि इन्होंने बताया कि always adenine divided by thymine is always equal to one, ठीक है, guanine divided by cytosine always equal to one, ठीक है, मतलब जो अमाउंट ऑफ एडेनिन है वो अमाउंट ऑफ थाइमिन के हमेशा बराबर रहेगा, अमाउंट ऑफ ग्वानिन हमेशा अमाउंट ऑफ साइटोसिन के बराबर रहेगा, but this is true only for the double stranded DNA के लिए सही है, ठीक है ना बेटा। ये केवल डबल स्ट्रैंडेड डीएनए पर लागू होता है, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए पर यह एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है, क्लियर।
चलिए ये बात हमको समझ में आई, ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब देखो, अब ऐसा इस क्यों, अब ये सिंपल सी, अब देखो बेटा ऐसा, ऐसा इसलिए कि जो है वो मैंने कहा ना आपसे कि एडेनिन जो डीएनए उसमें ग्वानिन हमेशा साइटोसिन से पेयरिंग करता है। देखिए आप वन टू ने आपको वन टू एंड थ्री आपको हाइड्रोजन बॉन्ड दिखाई पड़ रहे हैं, जबकि एडेनिन थाइमिन से पेयरिंग करता है तो आप देख रहे हैं वन एंड टू आपको दो हाइड्रोजन बॉन्ड यहां पर दिखाई पड़ रहे हैं। ठीक है, that is one of the important photograph बेटा, ठीक है, याद रखेंगे इमेज को, ठीक है। फिर तो इसका मतलब ये है, अब देखो इंटरेस्टिंग बात यह है कि यदि मैं ऐसे, मेरी बात सुनना बेटा ध्यान के, कुछ हम डेरिवेशन, हम एक काम करते हैं, पहले हम ये इस पर पैराग्राफ पर आगे बढ़ने के पहले हम कुछ डेरिवेशन में बात करते हैं। मैंने कहा कि चारगाफ ने बताया कि एडेनिन और थाइमिन का वैल्यू का जो है वो अमाउंट बराबर होता है, इसका वैल्यू वन आएगा, करेक्ट, ठीक है। ये एक हमारे पास है कि ग्वानिन और साइटोसिन का अमाउंट बराबर होता है तो वैल्यू इसका भी वन आएगा, आएगा बेटा वन, ठीक है ना। फिर एडेनिन प्लस ग्वानिन, ठीक है, थाइमिन प्लस साइटोसिन, इसका वैल्यू कितना आएगा, इसका वैल्यू भी वन आएगा। क्यों वन आएगा बेटा? क्योंकि एडेनिन जितना एडेनिन है उतना ही था, जितना एडेनिन है उतना ही थाइमिन है, जितना ग्वानिन उतना ही साइटोसिन है, तो ऊपर दोनों के तो वैल्यू इसका भी वन आएगा। लेकिन यदि आपने ऐसा लिखा, आपने ऐसा लिखा adenine plus thymine guanine plus cytosine, इसका वैल्यू वन नहीं आएगा। क्यों वन नहीं आएगा? इसलिए वन नहीं आएगा क्योंकि एडेनिन का ग्वानिन से कोई कनेक्शन नहीं है, ठीक है, ऐसी साइटोसिन का थाइमिन से कोई कनेक्शन नहीं है, तो इसका वैल्यू एक के बराबर नहीं आएगा, क्योंकि ऊपर वाले हमने डेरिवेशन देख के हमने कहा कि भाई ये वैल्यू वन के बराबर नहीं हो सकता है, ठीक है ना, क्लियर। इसका मतलब ये है कि द रेशियो, जो रेशियो है A plus T oblique G plus C is variable, के but it is specific for a particular species. जैसे कि ह्यूमन से, ह्यूमन में ये वन, वन पॉइंट फाइव यानी जो रेशियो है A plus T oblique G plus C, human में ये रेशियो कितना है, ये जो रेशियो मनुष्य में ह्यूमन में कितना है वन पॉइंट फाइव टू जो फिक्स है। यानी एक स्पीसीज में जो डीएनए होता है ना उसमें कुछ चीजें वैल्यू बेटा फिक्स होती है, याद रखना, भूलना नहीं के। तो मतलब जो स्पीसीज होती है उसके लिए यानी जो A plus T oblique G plus C का जो रेशियो है वो, वो अलग-अलग स्पीसीज में अलग-अलग होगा, पर एक पर्टिकुलर स्पीसीज में वो वैल्यू फिक्स होगा। जैसे एस्चेरिचिया कोलाई बैक्टीरिया में पॉइंट नाइन सेवन है। अब सिंपल सी बात है, यदि कहीं पर वैल्यू एक से कम आ रहा है मतलब यह है कि एडेनिन थाइमिन की तुलना में ग्वानिन और साइटोसिन का वैल्यू बड़ा है। जब नीचे वाले का वैल्यू बड़ा होगा तो वो तो ओवरऑल एक से कम आएगा इक्वेशन में, आएगा कि नहीं आएगा बेटा, ठीक है ना। और यदि वन से अधिक आ रहा है मतलब adenine thymine is more as compare to the guanine cytosine के। तो देखा हमने कहा आपसे कि ह्यूमन बीइंग के लिए 1.52, एस्चेरिचिया कोलाई के लिए 0.97। तो ये इससे क्या मालूम चलता है कि जो लोअर ऑर्गेनिज्म है, जो बैक्टीरिया के समान जो लोअर ऑर्गेनिज्म है उनमें जो वैल्यू है, जो बैक्टीरिया के समान जो लोअर ऑर्गेनिज्म है उनमें ग्वानिन साइटोसिन जो है वो अधिक होता है as compare to the adenine plus thymine, और जो हायर ऑर्गेनिज्म है उनमें ग्वानिन साइटोसिन की तुलना में एडेनिन थाइमिन का वैल्यू अधिक होता है। क्लियर? एक कॉमन पॉइंट है बेटा, दिमाग में डाल लेना।
ठीक, चलो एक काम करते हैं, अब आप क्वेश्चन लगाओ के, अब इस यहां पर मैं क्वेश्चन आप देखिएगा और आप जो है बेटा वीडियो को पॉज कीजिएगा और क्वेश्चन लगाइएगा आपका, और उसके बाद फिर आप वीडियो को ऑन कीजिएगा, समझ गए ना। तो पहला क्वेश्चन मैं हिंदी में बोल देता हूं। If in a double strand DNA, यदि एक डबल स्ट्रैंड डीएनए में साइटोसिन का वैल्यू 10% है, साइटोसिन 10% है, then what will be the percentage amount of adenine in that DNA, तब उस डीएनए में एडेनिन की मात्रा कितनी होगी, ये आपको बताना है। तो चलिए टाइम आ गया है, वीडियो को पॉज कीजिए, सॉल्व कीजिए और फिर सॉल्यूशन देखिए। क्लियर? चलिए, उम्मीद है आपने वीडियो पॉज किया होगा, मेरी बात मानी होगी आपने। अरे माना करो, नहीं तो मारूंगा, पिटाई लगाऊंगा बेटा, है ना, ठीक है ना, माना करो, है ना, ठीक है, है ना, डोंट बी स्मार्ट, जो बोल रहे हैं उसको फॉलो करो, यदि कमांडो है तो उसको फॉलो करना है। तो देखिए अब आपने क्या देखा, आपने देखा कि एक डबल स्ट्रैंडेड डीएनए में जो आपका अमाउंट ऑफ साइटोसिन है वो 10% है, और हमें मालूम है guanine is equal to the cytosine, दोनों का वैल्यू बराबर होता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब यह है बेटा कि डबल स्ट्रैंड डीएनए में यदि साइटोसिन 10% है तो ग्वानिन भी कितना आया, वो भी 10% आया। दोनों को मिला के क्या बोला हमने, दोनों मिला के कितने हो गए, ये 20% हो गए। बचा कितना, 100% में से आपने क्या किया, आपने माइनस ट्वेंटी परसेंट कर दिया, आपने कितना बचा, 80% बचा। इस 80% में क्या-क्या शामिल है, इसमें एडेनिन और थाइमिन शामिल है। तो मतलब 80% क्या है, एडेनिन प्लस थाइमिन जो है वो 80% है। आपको क्या निकालना है, आपको एडेनिन निकालना है, तो आपने 80% को डिवाइड कर दिया दो से। भाई देखो एडेनिन थाइमिन मिला के 80% है, आधा कर होगा एडेनिन, आधा होगा थाइमिन, क्योंकि दोनों पेयरिंग करते हैं आपस में, बराबर अमाउंट में होते हैं। तो आंसर क्या आ गया इसका, आंसर आ गया इसका 40%। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। अरे भाई तुमको साइटोसिन का वैल्यू मालूम है 10%, तो ग्वानिन भी कितना होगा 10%, 20% हो गया। परसेंट बोले तो 100, 100 में से 20 को घटाया, 80 क्या है, 80 एडेनिन प्लस थाइमिन है, तो आधा एडेनिन आधा थाइमिन, 40% आंसर आ गया। चलो अगला क्वेश्चन कराओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक डबल स्ट्रैंड डीएनए में एडेनिन 17% है, then what would be the percentage amount of cytosine in that DNA. यदि एक डबल स्ट्रैंड डीएनए में एडेनिन 17% है, 17% है, तो उस डीएनए में साइटोसिन का अमाउंट कितना होगा बेटा? चलो फटाफट बताओ, चलो, है ना। वीडियो पॉज कीजिए, सॉल्व कीजिए पहले अपना, वीडियो पॉज कीजिए, पहले अपना सॉल्व कीजिए, फिर हम देखते हैं बेटा। चलिए, मुझे पूरी उम्मीद है आपने आंसर सही निकाला होगा एंड यू आर राइट बेटा, आप बहुत अच्छे बच्चे हैं, समझदार बच्चे हैं आप, ठीक है ना, होशियार, सबसे होशियार, सबसे समझदार, ठीक है। तो कहने क्या कहा आपसे, एडेनिन 17%, तो इसके बराबर ही कितना हो, क्या होगा बेटा, थाइमिन होगा, वो भी 17% होगा, दोनों मिला के कितना हो गया, 34% हो गया, हो गया 34% हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि 100 में से आपने 34% को आपने जो है माइनस किया तो कितना हो गया बेटा, आपने घटाया तो कितना हो गया, ये आपका आएगा ये 60, 60 आएगा ना, हाँ ठीक है, 66% आएगा, ठीक है। यो ग्वानिन प्लस साइटोसिन होगा, ठीक है, और इसको आपने हाफ किया तो आधा होगा बेटा ग्वानिन, आधा होगा साइटोसिन, तो आंसर क्या जाएगा, 33% इसका आंसर आ जाएगा, है ना बेटा, ठीक है।
भाई देखो 17% एडेनिन है तो 17% थाइमिन होगा, 17 प्लस 17 कितना हो गया बेटा, 34 हो गया। 34 को आपने 100 में से घटाया आपने तो कितना हो गया आपका, 66 बचा, आधा ग्वानिन होगा आधा साइटोसिन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3, थोड़ा दिमाग लगाइएगा, इसको आप कर सकते हैं बेटा, के थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, अटेंटिव रहिएगा, आप इसको कर सकते हैं। कि if in double stranded DNA, एक डबल स्ट्रैंडेड डीएनए में टोटल 100 बेस पेयर प्रेजेंट है, कुल 100 बेस पेयर प्रेजेंट है। Out of this 40 nucleotide having guanine, इनमें से 40 न्यूक्लियोटाइड में ग्वानिन प्रेजेंट है। तो आपको क्या पता लगाना है, पहला क्वेश्चन का पार्ट है, पता लगाना है आपको कि कितने, हाउ, कितने न्यूक्लियोटाइड में एडेनिन होगा, कितनों में साइटोसिन होगा उसमें क्या, ठीक है। फिर आपको यह पता लगाना है कि कौन से बेस पेयर की संख्या इस डीएनए में अधिक है, ठीक है। चलिए सॉल्व कीजिए, वीडियो पॉज कीजिए और दिमाग बिल्कुल बेटा टाइम दीजिएगा अपने आप को, टाइम दीजिए, सॉल्व करो बेटा ना। आप सॉल्व नहीं करेंगे तो कैसे काम चलेगा, एग्जाम में तो आप ही को जाना ना, एग्जाम बच्चे का होता है, टीचर का नहीं, है ना, समझ गए, ठीक है। चलो तो आते हैं, है ना, उम्मीद है आपने सही आंसर निकाला होगा। देखो बेटा, एक डबल स्ट्रैंड डीएनए में 100 बेस पेयर, 100 बेस पेयर बोले तो 200 न्यूक्लियोटाइड है ना बेटा, सही बात है ना, है ना, ठीक है। अब 200 न्यूक्लियोटाइड में से 40 न्यूक्लियोटाइड में ग्वानिन है, 40 न्यूक्लियोटाइड में ग्वानिन है, तो 40 में ही क्या होगा बेटा, 40 में ही साइटोसिन हो गया, 40 प्लस 40 कितना हो गया, 80 हो गया, ये हो गया ना 80, है ना, ठीक है। या हम 40 पेयर बोल सकते हैं, सीधे सीधे हम 40 पेयर भी बोल सकते हैं, पर हमने कहा चलो 80 हो गया, है ना। तो देखिए इसका मतलब ग्वानिन यदि 40 है तो साइटोसिन भी कितना हो गया, साइटोसिन भी 40 हो गया, तो ये आंसर आ गया यहाँ पे। साइटोसिन का अमाउंट कितना आया, 40 न्यूक्लियोटाइड होंगे इसके के। और सिंपल सी बात है कि 40 प्लस 40 80 हो गया, 80 को आपने घटाया 200 में से, तो क्या बचा बेटा, क्या बचेगा आपका, बचेगा 120 बचेगा, 120 बचेगा तो उसमें से आधा क्या होगा, आधा उसमें होगा एडेनिन, आधा होगा उसमें थाइमिन के, तो 60 हो गया एडेनिन, 60 हो गया एडेनिन और 60 हो गया थाइमिन के। सिंपल पेयर कर लेंगे तो भी वही वही वाले, यदि आपका साइटोस जो है वो ग्वानिन 40 न्यूक्लियोटाइड है, साइटोसिन भी 40 न्यूक्लियोटाइड है, कितना होगा ये 40 पेयर है ना, 100 में से 40 पेयर जो है वो ग्वानिन साइटोसिन के हैं, तो 60 पेयर किसके हैं, एडेनिन थाइमिन के हैं, तो 60 एडेनिन है 60 थाइमिन है, पेयर बोला ना के। और सबसे अधिक पेयर किसके हैं, 60 एडेनिन थाइमिन के और 40 ग्वानिन साइटोसिन के। ये भी है, दूसरा भी आंसर आ गया, which base pair is maximum, it is adenine thymine. तो ये डीएनए किसका हो सकता है, ये डीएनए प्रोकैरियोटिक का डीएनए हो सकता है, ठीक है, नहीं यूकैरियोटिक का डीएनए, सॉरी यूकैरियोटिक का डीएनए हो सकता है, जिसमें कि जो वैल्यू है वो एक से अधिक आता है, ठीक है ना, क्लियर।
चलिए तो अब थोड़ा सा हम रिकॉल करेंगे double helical model of DNA को, थोड़ा सा देखेंगे थोड़ा डिटेल से बेटा। और बेसिकली जो बच्चे मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस पढ़ रहे हैं तो वो ऑलरेडी डिटेल को जानते हैं, तो आप एक आपका भी एक बार बेटा रिकॉल हो जाएगा, तो कर लेते हैं फटाफट इसको हम, ठीक है। वाटसन और क्रिक ने 1953 में जो है वो double helical model of DNA को दिया, जिसके लिए 1962 में इन्हें नोबेल प्राइज मिला, ठीक है। 2003 को हम बोलते हैं golden jubilee year of, uh, double helical model of DNA कहते हैं, जब जो है 50 साल पूरे हुए थे इसके के। और हेलिकल डीएनए की हेलिकल नेचर की प्रकृति को बताया था फ्रैंकलिन के। और ये बड़े दुर्भाग्य की बात है कि रोजलिन फ्रैंकलिन को जो है नोबेल प्राइज में शामिल नहीं किया गया, जबकि वो डिजर्व करती थी, उन्होंने डीएनए की हेलिकल प्रकृति के बारे में बतलाया और इससे काफी हेल्प मिला था वाटसन और क्रिक को अपने मॉडल को तैयार करने के लिए, ठीक है। देख रहे हैं आप, ये जब वाटसन और क्रिक ने डीएनए का डबल हेलिकल मॉडल दिया तब वो काफी यंग थे, मतलब यंगेस्ट साइंटिस्ट में से एक थे जिन्होंने इस मॉडल को दिया, ठीक है। बाद में क्रिक ने central dogma of molecular biology को भी बताया क्रिक ने, ठीक है। फिर हम क्या देख रहे हैं, हम यहां पे देख रहे हैं कि हमें जो दिखाई पड़ रहा है कि इस, इस मॉडल को देने में एक सबसे बड़ा योगदान इस मॉडल का है, ये, ये जो double helical model of DNA दिया गया, इसके क-, इसको, आ, प्रस्तुत करने में, इसके लिए जानकारी जो इंफॉर्मेशन है उसे जुटाने में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी टेक्निक का। किसका बेटा? एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी टेक्निक का। और टूल्स एंड टेक्निक ऑलरेडी हम cell the unit of life में पढ़ चुके हैं, टूल्स एंड टेक्निक के। तो एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी का बड़ा योगदान था यहाँ पे। और क्या हुआ बेटा कि यहाँ पे हम देखते हैं कि जो हमको डीएनए के इंट्रामोलिकुलर डिटेल मिले विल्सन, स्टॉक और विलियम्स के, के विल्सन, स्टॉक और विलियम ने हमको जो है वो डिटेल्स प्रोवाइड करने में रोल प्ले किया, ठीक है। रोजलिन फ्रैंकलिन ने बताया कि डीएनए हेलिकल नेचर का होता है, ठीक है, ठीक है। और इसी जानकारी ने वास्तव में वाटसन और क्रिक का जो double helical model of DNA था वो कई सारी सूचनाओं का इस्तेमाल किया गया था, यानी उसमें कई सारी जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल थी ऑलरेडी उसका यूज किया और उन्होंने इस मॉडल को फिर बनाया था, ठीक है, क्लियर। देख रहे हैं हम यहाँ पे दिस इज द डबल। अब ये तो हम जानते हैं कि डीएनए के एक फेरे की लंबाई 34 एंगस्ट्रॉम होती है, दो बेस पेयर के बीच की दूरी जो है वो 3.4 एंगस्ट्रॉम होती है। एक फेरे में दो ग्रुप होते हैं, क्योंकि जब देखिए डीएनए घूमता है ना तो ग्रुप बनता है, जैसे मैंने कहा ना ये माइनर ग्रुप है के ये मेजर ग्रुप के, और ये कोई भी दो धागे घूमेंगे तो बीच में खांच बनेगी, जो, जो हिंदी में क्या बोलेंगे इसको, हिंदी में बोलेंगे इसको हम खांच बोलेंगे इसको हम, ठीक है, ठीक है। उसे हम क्या बोलते हैं, उसके लिए हम जो है वर्ड इस्तेमाल करते हैं क्या, उसके लिए हम जो है वो आ, हम ये क्या वर्ड यूज करते हैं, उसके लिए हम जो है ग्रुप वर्ड का हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना, ठीक। तो ये तो हमने बात किया बेटा किसके बारे में हमने बात किया ये आ, ग्रुप्स के बारे में, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है। अब डीएनए में आप देख रहे हैं, मैंने आपको बताया हुआ डीएनए के टाइप पर भी हमने बात किया, हमने पहले डीएनए के टाइप पर भी हमने बात किया हुआ है, ठीक है। तो हमने क्या देखा, हमने कहा कि जो हमारा जो डी जो डीएनए मॉलिक्यूल होता है उसमें जो बी डीएनए, जो जिस डीएनए को हम देख रहे थे वो था बेटा बी डीएनए था, जो हमने मॉलिक्यूलर बेसिस में देखा, ठीक है। तो बी डीएनए जो होता है, ये दिस इज दी, अरे डीएनए के कई फॉर्म होते हैं, ए बी सी डी और ई, ठीक है। और एक होता है जेड डीएनए जिसमें लेफ्ट हैंडेड कॉइलिंग होती है, ठीक है। तो डीएनए, नॉर्मल डीएनए, जो नॉर्मल डीएनए है उसकी हम बात करेंगे यहाँ पे। अभी हम केवल नॉर्मल डीएनए पर फोकस करेंगे, उसकी बात करेंगे। नॉर्मल डीएनए में राइट हैंडेड कॉइलिंग आपको देखने मिलती है। क्या देखने मिलती है आपको? राइट हैंडेड कॉइलिंग आपको देखने मिलती है, ठीक है। फिर 1962 में जो नोबेल प्राइज मिला मेडिसिन का, फिजियोलॉजी का, वो James Watts D Watson, Francis Crick और मॉरिस विल्किंस को मिला, ठीक है। और इसमें रोजलिन फ्रैंकलिन को शामिल नहीं किया गया, जिसकी काफी आलोचना भी हुई थी इस बात की हालांकि, ठीक है। फिर Arthur Kornberg discovered enzyme DNA polymerase from the Escherichia bacteria, important है। देखो बेटा सिंपल सी बात है, डीएनए एक पॉलीमर है, किसका पॉलीमर है? वो पॉलीमर होता है न्यूक्लियोटाइड्स का। कौन से न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर होता है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर होता है। और पॉलीमर बनाने के लिए आपको कंडेंसेशन करना पड़ेगा, डिहाइड्रेशन सिंथेसिस करनी पड़ेगी, उसके लिए एंजाइम की रिक्वायरमेंट होगी। ऐसे एंजाइम जो पॉलीमर को बनाते हैं, ऐसे एंजाइम जो पॉलीमर को बनाते हैं वो पॉलीमरेज कहलाते हैं, क्योंकि एंजाइम का सरनेम क्या है? एज। यानी जहां भी एंजाइम होगा एज लगा दो, ठीक है। एमाइलम पे काम करेगा एमाइलेज, प्रोटीन पे काम करेगा प्रोटीएज, लिपिड पे काम करेगा लाइपेज, डीएनए पे काम करेगा डीएनएस, एटीपी पे काम करेगा एटीपीएस, ठीक है। जोड़ेगा लाइगेश, लाइगेट, लाइगेट करेगा, जोड़ेगा लाइगेस, लाइसिस करेगा, तोड़ेगा लाइसेस, ठीक है। डीहाइड्रोजनेशन करेगा डीहाइड्रोजनेज। आ रही बस है। जो, जो एज है वो एंजाइम का सरनेम है, ये मान लो आपके एज लगा मतलब एंजाइम, जैसे बोलते हैं ना ऑल लगा अल्कोहल, पढ़ते ना, ठीक है। वैसे ही हमने कहा एज लगा मतलब एंजाइम, तो हमने क्या कहा कि डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम जो डीएनए को का पॉलीमर, जो डीएनए को बनाने के लिए न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमराइजेशन करता है, उसको एशरिया कोलाई से डिस्कवर किया आर्थर कॉर्नबर्ग ने। बड़ी महत्वपूर्ण खोज थी है। By the use of DNA polymerase, Kornberg first synthesized DNA in the laboratory. अब कॉर्नबर्ग ने इस एंजाइम का इस्तेमाल किया और लेबोरेटरी के अंदर डीएनए को बना लिया उन्होंने। इसे बोलते हैं हम इन विट्रो डीएनए सिंथेसिस या DNA synthesis in cell free extract के, यानी कोशिका विहीन माध्यम में डीएनए को बनाना, DNA synthesis in cell free extract, कोशिका विहीन माध्यम में डीएनए को बनाना या डीएनए का प्रयोगशाला में निर्माण करना, ये किसने किया? आर्थर कॉर्नबर्ग ने किया और इसके लिए इनको 1959 में नोबेल प्राइज मिला। ये इंपॉर्टेंट है बेटा, याद रखना, ठीक है। मैं पहले भी कह दूं आपसे, कई बातें आपकी एनसीईआरटी में नहीं है बेटा, लेकिन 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 एग्जाम का स्पेक्ट्रम देखते हुए, एग्जाम का इंपॉर्टेंस देखते हुए ये हम छोड़ नहीं सकते हैं, हमें कवर करना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं बार बार, सर एनसीईआरटी से ही तो आया है, एनसीईआरटी से आया, आप क्यों थोड़ा सा भी एक्स्ट्रा पढ़ाते हैं? अरे बेटा हम रिस्क नहीं ले सकते हैं कि आप हमारे, आप समझा करो बात को, कोई भी गुरु जो होगा ना, सच्चा टीचर होगा ना, वो कभी रिस्क नहीं लेगा, वो थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ा देगा ताकि आप कहीं को पेपर में थोड़ा भी चेंज हो तो आपका जो है वो विकेट ना गिर जाए, समझ गए ना। पता चला ऐसा केवल हमने अपना आपका अपना आप को कन्फाइंड करके हिट विकेट कर लिया, ऐसा नहीं करना हमको, ठीक है ना। तैयार रहना हमको, क्योंकि आ, आपको बता दूं मैं, जैसे जैसे एग्जाम में जो है वो ये बहुत सारे लोगों का रिकमेंडेशन भी है कि थोड़ा सा एग्जाम का को जो है वो उसमें जैसे डेटाबेस एनटीए ने इस बार अपना इंप्रूव किया उस नेट के, तो बेटा बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि एग्जाम का लेवल बदल सकता है और ये मेरा प्रिडिक्शन भी, इसलिए प्लीज बी सीरियस के गंभीरता से लीजिए, मजाक में मत लीजिए चीजों को आप, ठीक है ना। चलिए, इन विट्रो का मतलब मैंने कहा लेबोरेटरी, प्रयोगशाला के अंदर बेटा के, ग्लासवेयर के अंदर के। तो देखो बेटा, अब ये छोटी छोटी बातें जो एग्जाम में पूछ ली जाती है कि इन विट्रो डीएनए सिंथेसिस, यानी लेबोरेटरी में डीएनए का निर्माण किसने किया? आर्थर कॉर्नबर्ग ने किया। आरएनए किसने बनाया कोई पूछे तो बोलेंगे ओका के, यानी ओका नाम के साइंटिस्ट ने पहली बार लेबोरेटरी में आरएनए का निर्माण किया। भाई आरएनए बनाने के लिए क्या एंजाइम लगेगा? आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम लगेगा। डीएनए के लिए क्या एंजाइम लगेगा? डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम लगेगा, ठीक है। फिर एक इंफॉर्मेशन दिमाग में रखना है, Shapiro was the first scientist who obtained a photograph of gene. पहली बार किसी साइंटिस्ट ने जीन का फोटोग्राफ खींचने की कोशिश की, वो थे शेपिरो। उन्होंने लेक ओपेरॉन, अब ये लेक ओपेरॉन क्या है हम पढ़ेंगे मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस के, तो उन्होंने लेक जीन का जो है उन्होंने फोटोग्राफ लिया। Then come to the properties of DNA and what are the unique properties of DNA, क्योंकि ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन बेटा के, क्योंकि ये जो है हमने हमें मालूम है अच्छे से कि कुछ हिस्सा ऐसा है यहां पर जो आपका मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस से ओवरलैप कर रहा है, तो बेटा चिंता मत कीजिए, कई बार कुछ चीजें ऐसी होंगी जहां ओवरलैप करेंगी, सुन लीजिए सब्र से उसको, ठीक है ना, सुन लीजिए सब्र से। मैं क्या चाहता हूं आपसे बताओ, मेरी चाह सिर्फ इतनी कि आप अपने कीमती समय में से थोड़ा समय मेरे को दें। आप बहुत बुद्धिमान हैं, लेकिन थोड़ा सा सा मेरी बातों को भी मान लें, कमांड्स को थोड़ा फॉलो कर लें, है ना। आपके अंदर अपरिमित संभावनाएं हैं, पर मैं कहता हूं बेटा जो तुम्हारा सपना है ना उसे पूरा करने की कोशिश एक बार करो दिल से, ठीक है।
आप बच नहीं सकते, आपको बेटा गुरु दक्षिणा देनी है क्या, ये मैं कह रहा हूं आपसे के सच्चे हृदय से कह रहा हूं के। और एक गुरु जब सच्चे हृदय से कहता है, टीचर सच्चे हृदय से कहता है ना, उस बात को मानना चाहिए कि आपको मेरे को अपनी मतलब गुरु दक्षिणा देना है आपको के। और आपसे मैं पैसा नहीं मांग रहा, आपसे मैं मांग रहा हूं कि आपको आपका सिलेक्शन देना है के, वो आपके ही काम आएगा, आप ही कॉलेज जाएंगे आपके। बस just to be successful it is enough for me बेटा, ठीक है। तो पढ़ लो अच्छे से के करियर जीवन में बार बार अवसर नहीं आते, एक बार चला गया अवसर तो फिर दोबारा अवसर नहीं मिलता कई बार के, कई लोग पछताते हैं बाद में। इसलिए मैं कहता हूं देंगे ना आप कि एकदम फ्री समझ रखा है मेरे को, मुझे आपसे गुरुदक्षिणा में आपका सिलेक्शन चाहिए, है ना बेटा, ठीक है। चलो तो प्रॉपर्टीज ऑफ हम जो है वो डीएनए पे आते हैं हमने ना, ठीक है। चलिए अब क्या क्या, नंबर एक, ये एक लॉन्ग चेन पॉलीमर है, बहुत अच्छी बात है, हमें मालूम है कि एक लंबा लंबी श्रृंखला वाला बहुलक है पॉलीमर है। It is a di polynucleotide. अरे भाई दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं आपस में जुड़ी हुई हैं ऐसे ऐसे ऐसे, तो ये di polynucleotide है। It is a double helix, बात वही है, ठीक है। Both helices are anti parallel to each other, दोनों हेलाइसेस एक दूसरे के एंटी पैरेलल, एक शुरू होता है 5 प्राइम पे, खत्म होता है कि वो कहां पे 3 प्राइम पे, दूसरा सामने वाला शुरू होगा 5 प्राइम पे, खत्म होगा 3 प्राइम पे, लेकिन दोनों अपोजिट होंगे, दोनों अपोजिट होंगे बेटा। और याद रखिएगा कोई भी न्यूक्लियोटाइड चेंज होती है ना, कोई भी न्यूक्लिक एसिड का है उसका यानी आप कैसे पहचानेंगे कि कोई न्यूक्लिक एसिड में कहां से शुरू कहां खत्म, वो तो धागे समान है। पर आपने कहा कि सर इस पेंसिल में हम पहचान गए, हम पहचान गए कि इस पेंसिल का अगला और पिछला सिरा कौन सा है, यहां नोक है, यहां से लिखोगे ये अगला सिरा है और यहां पे ढक्कन है, ये लास्ट वाला हिस्सा है। आपने कहा पहचान गए सर हम तो, तो भाई आपको पहचानने के लिए कुछ ना कुछ तो पहचान बनानी पड़ेगी ना। हमने कहा यदि दो ऐसा होता नहीं होता तो आप बोलते सर अब नहीं समझ में आ रही अगला पिछला क्या है इसका, ठीक है ना। कहने का मतलब यह है कि आपको ध्यान रखना है एवरी न्यूक्लिक एसिड का जो बिगिनिंग पॉइंट है वो 5 प्राइम और खत्म उसका 3 प्राइम यहाँ पे, इसलिए दोनों चेन चुके अपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए उनको एंटी पैरेलल कहते हैं। It is due to the phosphodiester bond, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है, क्योंकि ये डायरेक्शन फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। अब कई जगह पे ये भी एक कंफ्यूजन है बेटा, क्या हाइड्रोजन बॉन्ड रोल प्ले करता है? बिल्कुल सही बात है, एंटी पैरेललिटी को डिफाइन करने के लिए हम फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड का इस्तेमाल करते हैं, बट यदि दोनों स्ट्रैंड के बीच में बेस पेयरिंग नहीं होगा ना, और बेस पेयरिंग किससे होता है? हाइड्रोजन बॉन्ड से होता है, यदि वो नहीं होगा तो ये एंटी पैरेललिटी तब भी नहीं बन सकती है। अब डिपेंड करता है कि एमसीक्यू क्या है और उस पर क्वेश्चन आंसर क्या है, तो मैं आपको डीपीएस में दोनों प्रकार के एमसीक्यू दे दूंगा, कहां पर आपको फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड आंसर लगाना है, कहां पर आपको हाइड्रोजन बॉन्ड आंसर लगाना है, और वो आप डीपीएस में सॉल्व कीजिएगा तो आपको ज्यादा बेहतर समझ में आएगा बेटा, ठीक है ना। फिर इसका मतलब क्या है? It means that one strand begins from 3 prime end, एक स्ट्रैंड 3 प्राइम एंड पे शुरू होती है, खत्म होती है 5 प्राइम एंड पे, दूसरी स्ट्रैंड जो है वो, अब देखो सिंपल से बिगिन का मतलब वो बोल रहा है यहां से के एक्चुअली में कोई भी, मैंने कहा ना आपसे, कोई भी जो न्यूक्लिक एसिड चैन है उसकी बिगिनिंग हम बेटा फाइव प्राइम से ही मानते हैं। लेकिन यदि आप एक सिरे पर यहां पर आप देख रहे हैं, यहां पर आप देख रहे हैं, एक सिरे पर आप देख रहे हैं ऊपर, तो आपको लग रहा है ये थ्री प्राइम पर शुरू हो रहा है, ये फाइव प्राइम पर शुरू हो रहा है, ऐसा लग रहा है आपको। पर एक्चुअली में दोनों अपोजिट है, एक उल्टा खड़ा एक सीधा खड़ा के, यानी ऐसी वाली बात है, ऐसी वाली बात है, एक ऐसे खड़ा हुआ है, ठीक है, और दूसरा जो है वो ऐसे खड़ा हुआ अटके, ये वाली बात है, एक का सिर ऊपर एक का सिर नीचे, ऐसी बात है के। तो कहने का मतलब यह है कि जो है कॉम्प्लीमेंट स्ट्रैंड फाइव प्राइम पर शुरू होता है, थ्री प्राइम पर खत्म होता है, तो ये एक दूसरे के एंटी पैरेलल होते हैं। समझ गए ना बात को, ठीक है। देखिए है ना, ये five prime, three prime, three prime, five prime, ठीक। फिर डबल हेलिक्स में बिल्कुल सही बात है कि एडेनिन हमेशा थाइमिन से पेयरिंग करता है, दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, ग्वानिन साइटोसिन से पेयरिंग करता है, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, के दोनों हेलिक्स आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े होते हैं, और यही लेडर ऑफ डीएनए है, यही डीएनए का लेडर होती है, सीढ़ी होती है बेटा, ठीक है ना, क्लियर। देखिए है ना, ये हम उसके हाइड्रोजन बॉन्ड, अब थोड़ा सा बॉन्ड के बारे में भी हम जान लेते हैं, हालांकि थोड़ा डिटेल है वो, पर कोई बात नहीं यार, थोड़ा सा दो पांच मिनट दे देंगे तो क्या बिगड़ जाएगा। मान लो कभी आ गया क्वेश्चन, क्या किस्मत अच्छी रही और क्वेश्चन आ गया तो आप ही फोड़ के आएंगे फिर, ठीक है, क्लियर। चलिए देखिए ना, हम देख रहे हैं ये, तो ये देखो आप ना एंटी, तो ये पैरिंग है ना, ये भी that plays very important role. क्या देखिए क्या लिखा है इसमें, एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में जो एक, देखिए ध्यान से, एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में एक, ध्यान से सुनिएगा क्या बोला हूं, एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में जो बॉन्ड है वो फास्फोडाइस्टर बॉन्ड है, ठीक है ना। लेकिन डीएनए डबल हेलिक्स में दो न्यूक्लियोटाइड, यानी डीएनए डबल हेलिक्स में दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में जो बॉन्ड है वो हाइड्रोजन बॉन्ड है, ठीक है ना। कहने का मतलब है in between the nucleotide of a polynucleotide chain, एक पॉली एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन के न्यूक्लियोटाइड के बीच में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड है, लेकिन in between the nucleotide of double helix, दो डीएनए के डबल हेलिक्स में दो स्ट्रैंड के बीच में जो बॉन्ड है वो हाइड्रोजन बॉन्ड है। तो मतलब ladder of DNA hydrogen bond के backbone of DNA phosphodiester bond. पांचवी छठी बार रिवाइज, रिवाइज करा रहा हूं इस चीज में, के दिमाग में डाल लेना, गलती मत करना इस पे, ठीक है। अब दोनों हेलाइसेस अपने आप को बनाए रखती हैं अपने अस्तित्व में, डीएनए के दोनों हेलिक्स अब बाकायदा में अपने आप को मेंटेन रखते हैं, और इसके पीछे कारण होता है hydrogen bonding and the hydrophobic interaction. याद रखना, हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन हमेशा मॉलिक्यूल के एग्जिस्टेंस को बनाए रखने में रोल प्ले करता है, क्योंकि जो देखो जो हाइड्रोफिलिक फिलिक होगा ना, पानी में घुल जाएगा वो, पानी में घुल गया, अपना अस्तित्व खत्म कर देगा, पानी का हिस्सा बन जाएगा, तो उसमें स्ट्रक्चर मॉलिक्यूल मेंटेन रहेगा। इसलिए मेम्ब्रेन भी अपने आप को मेंटेन करती है हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन से, डीएनए भी अपने आप को मेंटेन करता है हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन से, ठीक है ना। अब यदि आपने डीएनए को गर्म किया तो क्या होगा? यदि आप डीएनए को गर्म करेंगे तो जाहिर सी बात है कि आप 100 डिग्री सेल्सियस तापमान पर अपने डीएनए को गर्म किया, बेसिकली ये जो है ये जैसे आप डीएनए को 80 डिग्री सेल्सियस से ऊपर लेके आते हैं, कि मोर देन 80 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर लेके आते हैं, तो डीएनए के बी के बीच, दोनों स्ट्रैंड के बीच में बने हुए हाइड्रोजन बॉन्ड टूटने लगते हैं, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्ड टूटने लगते हैं। अब आप बोलोगे सर क्यों टूटता है बॉन्ड? आपके दिमाग में एक क्वेश्चन उठा, आपके दिमाग में एक क्वेश्चन सडनली आया कि सर गर्म करने पर बॉन्ड क्यों टूट रहा है? अरे भाई समझो बात को, हाइड्रोजन बॉन्ड जो है ना वो क्या है? वो एक तरह का अट्रैक्शन बॉन्ड है। वो आपने मॉलिक्यूल को इतना एनर्जी दे दिया कि अब उसका काइनेटिक एनर्जी इतना बढ़ गया उसका कि अब उसको वो अट्रैक्शन उसको महसूस ही नहीं होता है। अरे जिंदगी में जब कभी हमारे सामने बड़ा लक्ष्य होता है ना कि कुछ हासिल करना है, कुछ पाना है, समझ गए, तो हमें अट्रैक्शन लुभाते नहीं है, ठीक है। तब हम समझ रहे हैं ना क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं मैं, बहुत होशियार हो आप लोग के। मैं क्या बोल रहा हूं? मैं बोल रहा हूं जिंदगी में जब, जब जो है ऊर्जा मिलती है, ऊर्जा कहां से मिलती है? अपने लक्ष्य को देख के, अपनी मंजिल को देख के कि वो पाना है हमको, तो हमें अट्रैक्शन लुभाते नहीं है। हम उन जाल में नहीं फंसते हैं जहां पर 90% से अधिक लोग फंस जाते हैं। इसलिए तो 10% लोग 90% के ऊपर रूल करते हैं, वो 10% से भी कम होते हैं। क्यों बेटा? क्योंकि जीवन में प्रायोरिटी का बड़ा महत्व है, जीवन में प्राथमिकताओं का बड़ा महत्व है कि किन चीजों को कब आपने प्रायोरिटी दी। याद रखिएगा, ये नहीं बोलता मैं आपसे कि प्रेम करने की उम्र 80 साल करने हैं आप, ये भी नहीं बोलता मैं आपसे। प्रेम कीजिए, प्रेम के अलग-अलग आयाम होते हैं, ठीक है। मैं कहता हूं आपसे, हर चीज की एक उम्र होती है, हर चीज का एक वक्त होता है, और सही वक्त में जो सही काम करता है उसी आदमी का वक्त भी सही होता है, ठीक है ना। तो चलिए, तो अभी हम, अ, वापस आते हैं अपने मुद्दे पर लौट के। जैसे ही मौका मिलता है भट से मैं समझाने की कोशिश करने लगता कुछ ना कुछ के। तो मैंने क्या कहा कि जैसे ही आप जो है वो एनर्जी देंगे तो मॉलिक्यूल एटम जो होता है उसका एनर्जी लेवल बढ़ेगा, तो फिर अट्रैक्शन उसको रोक नहीं पाएगा। इसलिए हम कहते हैं कि जैसे ही आपने 80 डिग्री सेल्सियस से ऊपर का तापमान दिया, आपने गर्म किया, तो हाइड्रोजन बॉन्ड जो है दोनों स्ट्रैंड के बीच के टूटने लगते हैं और दोनों डीएनए के हेलाइसेस अलग अलग होने लगते हैं। लेकिन ये एनर्जी इतनी अधिक नहीं है कि ये एक, ये एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन के जो फास्फोडाइस्टर बॉन्ड को तोड़ दे, इतना नहीं है एनर्जी है के। याद रखना के यानी जो बॉइलिंग टेम्परेचर है ना वो डीएनए, वो बॉइलिंग टेम्परेचर डीएनए के फास्फोडाइस्टर बॉन्ड को नहीं तोड़ पाता, because it is a strong bond as compare to hydrogen bond.
हाइड्रोजन बॉन्ड तो अट्रैक्शन बॉन्ड था, ठीक है। अब क्या किया आपने, जैसे ही आपने डीएनए गर्म किया, डीएनए के दोनों स्ट्रैंड के बीच के हाइड्रोजन बॉन्ड टूट गए, दोनों स्ट्रैंड अलग-अलग हो गए। और इस अलग-अलग होने को क्या बोला आपने, इसको बोला आपने डीएनए का मेल्टिंग बोला आपने, और डीनेचुरेशन ऑफ डीएनए बोला। ऐसे टेम्परेचर को बोलते हैं टीएम, ठीक है, टीएम ऑफ डीएनए के मेल्टिंग टेम्परेचर ऑफ डीएनए कहते हैं। जिस टेम्परेचर पे डीएनए का मेल्टिंग होता है, डीएनए का डीनेचुरेशन होता है, मतलब उसके दोनों स्ट्रैंड अलग-अलग होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, उसे हम टीएम से इंडिकेट करते हैं। और ये घटना क्या होती है, ये घटना होती है कि डीएनए के दोनों स्ट्रैंड के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड टूट जाते हैं। क्लियर, ठीक है। जब आप the temperature at which DNA gets, gets denatured, उसे हम मेल्टिंग टेम्परेचर कहते हैं। अब इंटरेस्टिंग बात यहां पर भी एक कहानी, अ, अ, बड़ी इंटरेस्टिंग है कि जितने अधिक संख्या में हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे उतना अधिक थोड़ा आपको एनर्जी अधिक देनी पड़ेगी। More attraction you need more energy to, uh, to cancel that attraction के। तो जो डीएनए कंटेंट जो है इसमें ग्वानिन साइटोसिन कंटेंट अधिक होता है, वो डीएनए को थोड़ा अधिक टेम्परेचर हमें देना पड़ता है उसके लिए के। फिर अब मान लो डीनेचर्ड डीएनए को आप ठंडा करने लगे, धीमे धीमे आप उसे ठंडा करेंगे तो जो हाइड्रोजन बॉन्ड टूटे थे वो दोबारा बनना शुरू हो जाएंगे, और के दोबारा बनना शुरू हो जाएंगे और डीएनए के डबल स्ट्रैंड दोबारा से जुड़ जाएगी के। तो क्या बोलते हैं, when denatured DNA cool down slowly, जब डीनेचर्ड डीएनए को जिसके हाइड्रोजन बॉन्ड टूट चुके थे उसको आपने धीमे धीमे ठंडा किया तो दोनों हेलिसेस के बीच के हाइड्रोजन बॉन्ड दोबारा बन जाते हैं, दोनों हेलिक्स आपस में जुड़ जाती है। इसे बोलते हैं हम एनिलिंग ऑफ डीएनए बोलते हैं, रीनेचुरेशन ऑफ डीएनए बोलते हैं। इसे हम डीएनए का एनिलिंग बोलते हैं या रीनेचुरेशन ऑफ डीएनए कहते हैं। इसे डीएनए का एनिलिंग कहते हैं और डीएनए का इसे हम रीनेचुरेशन कहते हैं। ठीक है, तो कोई पूछता है आपसे कि what is the meaning of the annealing of DNA, तो बोलेंगे इसमें कि ड-, कि डीनेचर्ड डीएनए के डबल स्ट्रैंड आपस में जुड़ जाते हैं, वो एनिलिंग ऑफ डीएनए। कोई पूछता है एनिलिंग ऑफ डीएनए में कौन सा बॉन्ड बनता है, तो वो हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है यहां पे। ठीक है, अब जो डीनेचर्ड डीएनए होता है, सुनिए बात के, बड़ी छोटी छोटी बातें बेटा, लेकिन एग्जाम में ये क्या है, ये सब ऑफबीट क्वेश्चन है बेटा के। जब कभी डीनेचर्ड डीएनए, अब डीनेचर्ड डीएनए का मतलब क्या हुआ बेटा, इसका मतलब हुआ कि आपने डीएनए को, को मेल्टिंग टेम्परेचर तक ले गए, दोनों स्ट्रैंड उसके अलग-अलग हो गए, हाइड्रोजन बॉन्ड टूट गया, दो स्ट्रैंड अलग-अलग हो गए। ऐसा DNA more radiation, it is more expose to the radiation के, ये अधिक रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है, और डीएनए जिस रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है उसे बोलते हैं अल्ट्रावायलेट, वो होता है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन होता है कि डीएनए हाई एनर्जी की रेडिएशन है, अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब करता है और ये अल्ट्रावायलेट रेज डीएनए के अंदर परिवर्तन कर सकती है, ठीक है, म्यूटेशन कर सकती है, खतरनाक होती है इसलिए यूवी रे हमारे लिए। तो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जो होते हैं वे डीएनए जो, जो डीएनए जो है सिंगल स्ट्रैंड का होगा, डीनेचर्ड होगा, अधिक एब्जॉर्ब करेगा। शायद प्रकृति ने हमारे अंदर डबल स्ट्रैंड डीएनए डाला इसीलिए उसने कि ताकि हमको ये तो ये खतरा कम हो, दूसरा अगर एक एडवांटेज इसका और भी है वो डीएनए के रेप्लिकेशन में, जहां हम आगे बात करेंगे। ठीक है, तो हाइपरक्रोमिज्म का मतलब है कि डीनेचर्ड डीएनए 40% तक अधिक अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है, इसे हाइपरक्रोमिज्म कहते हैं। और हाइपोक्रोमिज्म का मतलब है नॉर्मल डीएनए कम अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को एब्जॉर्ब करेगा, उसे हम हाइपोक्रोमिज्म कहते हैं। क्लियर? ठीक है। फिर डीएनए के जो भी इंट्रामोलिकुलर डिटेल थे, जिस टेक्नोलॉजी, जिस तकनीक से वो पता किए गए थे, उस टेक्निक का नाम क्या है बेटा? उसका नाम है x ray crystallography is the technique. वो टेक्निक क्या है बेटा? वो टेक्निक है एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी टेक्निक, जिस टेक्निक से हमने जो है डीएनए के इंट्रामोलिकुलर डिटेल्स को पता किया। ठीक है बेटा, है ना? कैसे करते हैं, tools and technique, cell unit of life, सब बताया हुआ मैंने के। ये है दुनिया का सबसे फेमस फोटोग्राफ साइंस के वर्ल्ड में, Biology के वर्ल्ड में, जैविक संसार के वर्ल्ड में, Biology जो बायोलॉजिस्ट हैं उनके बीच में one of the fantastic photograph. लोग सीनरी देख के खुश आते हैं, लोग अलग-अलग चीजें देख के खुश आते हैं, लेकिन कहा जाता है कि this is the fantastic photograph in the field of the biology, research biology, research and biology. ठीक है, आर रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बात करें, बायोलॉजिस्ट की बात करें हमके, ये है फोटो 51 के फोटोग्राफ 51 जो कि एक्सरे डिफ्रैक्शन इमेज को शो करता है और taken by Rosalind Franklin in 1952, ठीक है। और यही वो फोटोग्राफ है जिसके आधार पर डबल हेलिकल मॉडल डीएनए का बनाने में हेल्प मिली थी। ठीक है, डीएनए के इंट्रामोलिकुलर डिटेल क्या बोलता है? वो कहता है डीएनए हेलिकल नेचर का है, डीएनए में एक पिच की एक फेरी की लंबाई 34 एंगस्ट्रॉम है, मेजर ग्रुप और माइनर ग्रुप होते हैं। ये इसकी दूरी, मेजर ग्रुप जो होता है वो 22 एंगस्ट्रॉम का होता है, खांच की बात कर रहे हैं हमके, और माइनर ग्रुप क्या होता है बेटा, वो, वो होता है आपका, अ, 12 एंगस्ट्रॉम का होता है, माइनर ग्रुप जो है वो 12 एंगस्ट्रॉम का होता है। ठीक है ना, ठीक है। तो मैंने क्या, देखो ऐसा होता है बेटा, कई बच्चे ग्रुप का मतलब नहीं समझ पाते, इसलिए बार बार बता रहा हूँ। ठीक है, जैसे ये डीएनए है ना, ठीक है, तो क्या होता है बेटा, ये तो हम टू डी, टू डायमेंशनल इमेज देख रहे हैं, ठीक है। थ्री डी में देखेंगे ना, तो जब डीएनए यहाँ पे जो कुंडली घूमती है, कोई भी कुंडली जो घूमती है ना, कोई भी, आ, कुंडली घूमती है जो ना, ऐसे स्प्रिंग कोई घूमता है, तो उसमें बीच में गैप बनता है, ठीक है, उसे खांच बोलते हैं, उसे ग्रुप बोलते हैं, ठीक है ना, क्लियर। तो एक होता है मेजर, मेजर ग्रुप, एक होता है इसमें माइनर ग्रुप होता है एक इसमें, ठीक है ना, क्लियर। मुझे कोई ऑब्जेक्ट दिखाई नहीं पड़ा, मैं कोशिश कर रहा हूं ढूँढने की, कोई ऑब्जेक्ट दिखे तो मैं आपको उसको बता पाऊं मॉडल को मैं, है ना। चलिए ठीक, ठीक, देख, हाँ अरे हमारे पास तो इमेज है यार, क्यों हम ऑब्जेक्ट ढूंढ के। देखिए गौर से देखिए कि ये पूरा डीएनए डबल हेलिकल घूम रहा है, तो आप देख रहे हैं जो आपको दिख, यानी ये पूरा एक सर, ये एक हेलिक्स, इसमें आप देख रहे हैं कि ये जो ये दिखाई पड़, ये दिखाई पड़ रहा है, ये ग्रुप्स हैं, ये इसके ग्रुप्स हैं, देख रहे हैं आप, ठीक है। ये यहाँ ये ग्रुप दिखाई पड़ा आपको, ये इधर का ग्रुप दिखाई पड़ा, ठीक है। तो एक माइनर ग्रुप होगा, एक मेजर ग्रुप होगा, एक बड़े छोटे आकार का होता है, ठीक है ना, क्लियर। जैसे मैंने कहा ना आपसे कि दीज आर दी ग्रुप्स, ठीक है ना। देखिए है ना, ये माइनर ग्रुप है, ये माइनर, ये क्या हो गया बेटा, ये माइनर ग्रुप हो गया इसमें, ठीक है, ये इसका मेजर ग्रुप हो गया। देखिए आप खांचे देख के, देखिए इमेज को गौर से देखिए, minor group and major group, ठीक है ना, ठीक है, जो खांच दिखाई पड़ रहे हैं ना उसके अंदर, तो हमेशा अल्टरनेट होते हैं, एक माइनर ग्रुप, एक मेजर ग्रुप, एक माइनर ग्रुप, एक मेजर ग्रुप के। 12 एंगस्ट्रॉम का माइनर ग्रुप होता है और 22 एंगस्ट्रॉम का मेजर ग्रुप होता है, ठीक है। 10 पेयर ऑफ न्यूक्लियोटाइड जो है वो आपको एक टर्न में देखने मिलते हैं। दो न्यूक्लियोटाइड पेयर के बीच की दूरी 3.4 एंगस्ट्रॉम होती है, जिसे एक्सियल राइज कहते हैं हम के। अब ये तक तो यहां तक तो पूरी जानकारी हमारे पास है, एक बार मैंने रिपीट कर दिया। मैं चाहता ये हूं बेटा क्लास खत्म होने के, के बाद आपको सारे एमसीक्यू आप लगा पाए, सब चीजें आपको दिमाग में रहना चाहिए एकदम, ठीक है ना, ये आपका टारगेट रहना चाहिए। कई बच्चों का टारगेट रहता है कि क्लास में आएंगे तो नोट करेंगे, बस वही टारगेट रहता है। नहीं बेटा, आपको क्लास में लर्न करना, सीखना, इसलिए मैं बार बार रिपीट चीजों को रिपीट भी करता हूं, ठीक है। डीएनए डबल हेलिक्स में दो हाइड्रोजन बॉन्ड कहां कहां एडेनिन थाइमिन के बीच होते हैं। पहला बॉन्ड होता है बेटा between amino group of carbon 6 of adenine and, uh, keto group of carbon 6 of thymine, ठीक है ना। लेंथ ऑफ बॉन्ड इज 2.86 एंगस्ट्रॉम, ठीक है ना, लेंथ ऑफ बॉन्ड इज 2.6, uh, 2.86 एंगस्ट्रॉम, ठीक है, ठीक। सेकंड हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो N one of adenine and N one of thymine के बीच होता है, 2.90 एंगस्ट्रॉम का होता है बेटा, ठीक है ना, है ना। और ये एडेनिन थाइमिन जो होते हैं बेटा, ये एक पर्टिकुलर एंगल पे झुके हुए होते हैं, सीधे नहीं होते, थोड़े झुके होते हैं एक एंगल पे के। और जो एडेनिन और पेंटोज शुगर के बीच का जो एंगल है 51 डिग्री का होता है, थाइमिन और पेंटोज शुगर के बीच का एंगल 50 डिग्री का होता है। एंड जो नाइट्रोजन बेस है वो जो पेंटोज शुगर, जो पेंटोज शुगर है उस पेंटोज शुगर से जो नाइट्रोजन बेस जुड़ा होता है वो एक पर्टिकुलर एंगल पे, एंगल पे जुड़ा होता है, तो वो जो कोण होता है उसका वो होता है एडेनिन और पेंटोज शुगर के बीच का एंगल होता है 51 डिग्री का, और थाइमिन और पेंटोज शुगर के बीच का एंगल होता है 50 डिग्री का, ठीक है ना। देखिए ना, ये जो है ना, ये हम इस एंगल की, ये देखो जुड़े हुए हैं यहाँ पे, तो ये जो एंगल है ना इसका, ये पेंटोज शुगर के बीच में एंगल है, इसकी बात कर रहे हैं हम, ठीक है ना, जो कोण दिखाई पड़ा उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर। अब देखो बेटा है ना, बॉन्ड में जो है ना, मतलब, अ, जो लिखा है तो बॉन्ड में एक बार देख, देख लीजिएगा इसमें आप, ठीक है ना। मैं कार्बन मैंने मतलब मुझे, अ, थोड़ा चेक करना पड़ेगा एक बार कार्बन नंबर सही है या नहीं, तो मैं आपको बता दूंगा, उसके एक बार आप भी देख लीजिएगा उसको, ठीक है, बता दूंगा, ठीक है, आप चिंता मत कीजिए, ठीक है। अभी जो बोला है वो नोट कर लीजिए, ठीक है, ठीक है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा जो है मुझे याद नहीं आ रहा कि एग्जैक्टली कार्बन नंबर कहां पर है, तो मैं एक बार चेक करके आपको दोबारा बता दूंगा, चिंता मत कीजिए, ठीक है, है ना। अभी आप लेकिन लिख लीजिए उसको।
चलिए फिर डीएनए डबल हेलिक्स में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो ग्वानिन साइटोसिन के बीच, के बीच में होते हैं। फर्स्ट हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो keto group of carbon 6 of guanine and amino group of carbon 4 of, uh, क-, क-, के बीच में होता है, यानी जो साइटोसिन के कार्बन 4 के अमाइनो ग्रुप के बीच में बॉन्ड बनता है। Length of bond 2.83 angstrom. Second hydrogen bond होता है between the amino group of carbon 2 of guanine and keto group of carbon 2 of cytosine के बीच में होता है बेटा, ठीक है, है ना। और ये, आ, ये, ये जो, आ, जो बॉन्ड है वो उसकी लेंथ होती है 2.84 एंगस्ट्रॉम इसकी लेंथ होती है। क्लियर? बॉन्ड ये केम-, ये प्योरली देखो, ये जो बता रहा हूं ना, ये Chemistry, Chemistry के Biomolecules वाले पोर्शन में कोई ऐसे क्वेश्चन जो अनएक्सपेक्टेड टाइप के वहां पे आ सकते हैं, इसलिए मैं बता रहा हूं आपको। अदरवाइज Biology में इस तरह का क्वेश्चन नहीं आता बेटा, ठीक है ना, बॉन्ड लेंथ वाला। पर चूंकि मैं पढ़ा रहा हूं इसलिए सर्कल को बोलेंगे Chemistry में कि Geetendra sir ने Biomolecules पढ़ाया, तुमको कुछ भी नहीं बताया क्या? तो भैया इसलिए बता देता हूं मैं ना, ताकि मेरा तब ऐसा ना हो कि Sanjay sir के सामने, आ, मेरा तब तुम मतलब मजाक बनवा दो यार, है ना, ठीक है, ठीक है, उनको बताना जब पढ़ाएंगे वो कि हाँ सर मालूम, थोड़ा थोड़ा तो मालूम है, थोड़ा थोड़ा तो मालूम है हमको, ठीक है। चलिए, तो third hydrogen bond N one of guanine and N one of cytosine के बीच में 2.90 एंगस्ट्रॉम इसका बॉन्ड लेंथ है, ठीक है। ग्वानिन साइटोसिन भी पेंटोज शुगर से एक एंगल पे जुड़े होते हैं। याद रखिए कि सबसे बड़ा एंगल पेंटोज शुगर और ग्वानिन के बीच का होता है, 54 डिग्री का होता है, और साइटोसिन और पेंटोज शुगर के बीच का एंगल जो होता है, कोण जो होता है, वो 52 डिग्री का होता है, ठीक है। And this is entirely for the Chemistry जो बताया मैंने आपको, ठीक है, ठीक है ना। तो अभी हम जो, जो कुछ बातें बॉन्ड लेंथ, बॉन्ड किसके बीच में, तो ये Chemistry का पोर्शन है बेटा, ठीक है, है ना, क्लियर। देखिए आप, ये तीन हाइड्रोजन बॉन्ड हमको दिखाई पड़ रहे हैं ग्वानिन साइटोसिन के बीच में, ठीक। फिर आते हैं वापस लौट के Biology वाले हिस्से पे। तो एडेनिन थाइमिन बेस पेयर, देखो डीएनए में दो स्ट्रैंड, डीएनए में दो स्ट्रैंड है, ठीक है। इन दो स्ट्रैंड के बीच की दूरी कितनी होती है, वो होती है 20 एंगस्ट्रॉम, और 20 angstrom is the diameter of the DNA, उसे ही बोलते हैं हम डायमीटर ऑफ डीएनए, ठीक है। तो इसमें से जो ये तो ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से बना हुआ पूरा, ठीक है, जो नाइट्रोजन बेस अंदर की तरफ आए हुए हैं, ये कुल कितना जगह घेरते हैं, हम बोलते हैं कि एड की 20 एंगस्ट्रॉम में से जो एडेनिन थाइमिन बेस पेयर है वो 11.1 एंगस्ट्रॉम स्पेस घेरते हैं, जबकि ग्वानिन और साइटोसिन बेस पेयर जो है वो ten point zero, ten point eight angstrom space को घेरते हैं, याद रखिए आपके। तो 80 बेस पेयर जो है वो 11.1 एंगस्ट्रॉम स्पेस घेरते हैं, जीसी बेस पेयर जो होता है वो 10.8 एंगस्ट्रॉम स्पेस घेरते हैं। डीएनए का डायमीटर मतलब डीएनए के दो स्ट्रैंड के बीच की दूरी, और वही डीएनए की विड्थ, विड्थ भी कहलाती है, वो होता है 20 एंगस्ट्रॉम होता है। डीएनए का एंगुलर डाइवर्जेंस हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, 36 डिग्री का होता है, जो रोटेशनल एंगल होता है कि दो न्यूक्लियोटाइड पेयर के बीच का एंगल कितना होता है वो 36 डिग्री होता है, ठीक है।
Tilt of DNA very very important के ये एक बार AIIMS में और एक बार AIPMT में पूछा गया कि डीएनए का झुकाव कितना होता है मुख्य अक्ष के, यानी एक मेन एक्सिस से डीएनए का झुकाव कितना होता है। तो सीधा डीएनए देखेंगे तो वो डीएनए एकदम सीधा नहीं होगा, वो थोड़ा टिल्ट होगा वो, और वो होता है 6 डिग्री का होता है, इंपॉर्टेंट के the tilt of DNA is 6 degree with its axis के। डीएनए हेलिक्स में आपको राइट हैंडेड कॉइलिंग देखने मिलती है, जिसको हम डेक्स्ट्रो कॉइलिंग भी कहते हैं। डीएनए जिस वेवलेंथ की रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है वो अल्ट्रावायलेट लाइट होती है, यूवी रेडिएशन होती है 2600 एंगस्ट्रॉम के, यानी हमने कहा 2600 एंगस्ट्रॉम की होती है, वो के 2600 एंगस्ट्रॉम की होती है। नैनोमीटर में बोलेंगे तो बोलेंगे 260 नैनोमीटर की वेवलेंथ होती है, जिसको डीएनए सबसे अधिक एब्जॉर्ब करता है। ठीक है, देख रहे हैं आप, एक्शन स्पेक्ट्रम का मतलब है किस वेवलेंथ पर सबसे अधिक काम होता है, और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम का मतलब है किस वेवलेंथ को सबसे अधिक एब्जॉर्ब किया जाता है। तो ये पाया गया है कि डीएनए का जो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम है और वो अल्ट्रावायलेट लाइट में होता है, और यही उसका इसी, इसी लाइट पे यानी यूवी लाइट में ही डीएनए में सबसे अधिक परिवर्तन होते हैं, सबसे अधिक म्यूटेशन हमको देखने मिलते हैं। ठीक है, फिर मैंने आपको कहा था बेटा कि जो कॉमन डीएनए, जो हमारा नॉर्मल डीएनए, जो हमारा याद रखना, जो हमारा नॉर्मल डीएनए है ना, उसे हम बोलते हैं बी डीएनए। उसे क्या बोलते हैं? बी डीएनए बोलते हैं। ठीक है, कुछ डीएनए ऐसे होते हैं जिनमें हमको लेफ्ट हैंडेड कॉइलिंग देखने मिलती है, वो जेड डीएनए कहलाते हैं। तो जेड डीएनए में लेफ्ट हैंडेड कॉइलिंग होती है, जबकि ए डीएनए में, बी डीएनए में, बी डीएनए नॉर्मल डीएनए में राइट हैंडेड कॉइलिंग हमको देखने मिलती है। ठीक है, देखिए दीज आर दी डीएनए, ये हम देख रहे हैं लिखे तो कॉइलिंग का डायरेक्शन की left handed and right handed coiling. ठीक है ना, क्लियर। चलिए अब एक कुछ क्वेश्चन और लगाते हैं। आज थोड़ा सा जो है वो दिमाग लगाते हैं हम चीजों में, क्वेश्चन लगाएँगे हम, है ना बेटा। तो वही काम करना है आपको, वीडियो पॉज करना है, फिर आपको जो है सॉल्व करना है, फिर ना फिर आगे बढ़ेंगे। तो पहला question, how many base pairs are present in 1 micrometre long double strand DNA? एक माइक्रोमीटर लंबे डबल स्ट्रैंड डीएनए में कितने बेस पेयर पाए जाते हैं? एक काम करते हैं ना, हम एक काम करते हैं, ये क्वेश्चन आपको होमवर्क में देते हैं, आप नोट कर लो के ये होमवर्क है, आप मुझे होमवर्क करके दिखाना। मैं, मैं नेक्स्ट क्लास में इन क्वेश्चन को सॉल्व कराऊँगा, है ना। और जिन बच्चों ने, मतलब रैंडमली, मैं सबको सिलेक्ट नहीं कर पाऊँगा, रैंडमली कुछ बच्चों का जिन्होंने सही सॉल्व किया है, आ, सबसे पहले सॉल्व किया, जिन्होंने सही सॉल्व किया, उनका मैं नाम भी लूँगा। ठीक है, तो आ, how many base pairs are present in 1 micrometre long double strand DNA के, एक माइक्रोमीटर लंबे, अ, अ, लंबे, एक माइक्रोमीटर लंबे डबल स्ट्रैंड डीएनए में कितने बेस पेयर होते हैं? हाउ मेनी बेस पेयर के 1000 base pair, 2000 base pair, 3000 base pair, 4000 base pair. पहला क्वेश्चन, इट इज होमवर्क, ठीक है, बताना है करके, ठीक है। दूसरा question, a double strand DNA has 40 nucleotide, एक डबल स्ट्रैंड डीएनए में 40 न्यूक्लियोटाइड है। A T G and C all are 10 number, A T G और सी सभी 10 की संख्या में। इस डबल स्ट्रैंड डीएनए की लंबाई कितनी होगी? What is the length of this double strand DNA strand, strand के इस डबल स्ट्रैंड डीएनए तंतु की लंबाई कितनी होगी? 34 एंगस्ट्रॉम, 68 एंगस्ट्रॉम, 102 एंगस्ट्रॉम, 102 एंगस्ट्रॉम या 40 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। Question number 3, if if in a double strand DNA, यदि एक डबल स्ट्रैंड डीएनए में कुल टोटल 200 न्यूक्लियोटाइड प्रेजेंट हो, कुल 200 न्यूक्लियोटाइड प्रेजेंट हो, इनमें से 60 में साइटोसिन हो, तो कितनों में एडेनिन होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। ये होमवर्क है, भले ही से क्वेश्चन इस तरह का क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, पर आपको करना है एक बार, खुद से करना है एक बार, ठीक है, ठीक है, क्लियर। चलिए आज इतना ही करेंगे इसमें हम, नेक्स्ट क्लास में बेटा हम आगे बढ़ेंगे। अब हम जो है वो मॉलिक्यूल्स पूरे देख चुके हैं हमके, यानी हम डीएनए सब कुछ हम देख चुके हैं यहाँ पे। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे, अब आप बोलोगे सर आरएनए को डिटेल में आपने नहीं पढ़ा, तो आरएनए को डिटेल में पढ़ते हैं बेटा मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में, ठीक है ना, क्लियर। तो आरएनए और डीएनए का बेसिक नेचर सेम ही होता है वो, तो हम उसको पढ़ेंगे डिटेल में आपके कि टीआरएनए क्या होता है, एमआरएनए क्या होता है, आरआरएनए क्या होता है, ये सब कहाँ पढ़ेंगे हम, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अब इसके बाद हम Biomolecules में एंटर करेंगे, अभी मेटाबॉलिज्म वाले पार्ट में एंटर करेंगे, देन हम एंजाइम पढ़ना है। थोड़ा सा चैप्टर जो है उसमें एंजाइम है, एंजाइम में हर साल क्वेश्चन आता है, वो भी हमको ध्यान से बेटा पढ़ना है, ठीक है ना। ठीक, चैप्टर थोड़े से क्या है, 11th वाले पोर्शन में कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो बड़े बेसिक फंडामेंटल चैप्टर हैं। जैसे देखो नॉर्मली क्या होता है, कोई भी फिजियोलॉजी की बुक में एंजाइम का चैप्टर ही अलग होता है, यहाँ पर Biomolecules में एक अलग हिस्सा जोड़ दिया उन्होंने, तो ये थोड़ा बड़ा चैप्टर है बेटा, सब्र से पढ़ेंगे, समझते हुए पढ़ेंगे तो फायदा मिलेगा, अदरवाइज जो है, और क्या एक चैप्टर जो जैसे हम पूरा करते हैं ना तो वो किसी और चैप्टर का 10-12% पोर्शन वहां पे वो कवर कर लेता है। जो Biomolecules पढ़ रहे हैं ना, ये आपका सेलुलर रेस्पिरेशन, फोटोसिंथेसिस, कई सारी सारी चीजें जो है वहां की यहाँ पर कवर हो जाती हैं, ठीक है ना। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए बेटा, ऑल द बेस्ट।